आप सबको मेरा नमस्ते, अभी ये सेशन में मैं आपको दो टुटॉरल दिखाने वाली हूँ, एक तो है कि nutrient count, मतलब जो जबी वो macro खाते है ठीक है, या तो जो खाना है जिसमें macronutrient मतलब carbohydrate protein और fat और micronutrient मतलब calcium, iron, जो बहुत कम मात्रम में हमको चाहिए, और दूसरा जो टुटॉरल है macronutrients, macronutrients मतलब हम लोग को, we know about तीन macronutrients, जो है carbohydrate, protein और वसा ठीक है, तो ये सेशन में हम लोग ये भी बताने वाले है कि उसका महत्वा क्या है, carbohydrate का महत्वा क्या है, protein का महत्वा क्या है और वसा का महत्वा क्या है, कौन से खाने से हम लोग को ये सारा मिलेगा, तो वो टुटॉरल है, उसमें हम लोग दिखाने वाले है, कि अगर आपने एक रोटी काई तो उसमें कितना protein होगा, कितना carbohydrate होगा, कितना आयन होगा, जो आपकी जो day to day जो खाना आप खाते है, इडली खाई, चलो की दोसा खाया, कि चावल खाया, ठीक है, और वो टुटॉरल में हम लोगों ने ये भी दिखाया हुआ है, कि आप वो जो खाना जो रोज मरोश्का खा रहे हो, उसमें और क्या आप एड कर सकते हो, जिससे उसके जो पोशन तत्वा है वो बढ़ेंगे, तो ये जो टुटॉरल है आपके लिए बहुत प्राक्टिकल ह आपको सिर्फ चावल या रोटी नहीं कानी है, चावल रोटी की मात्रा कम करके जो दूसरा खाना जो बताया हुआ है, जो प्रोटीन रज खाना है, वो आपको ज्यादा आड करना है, तो ये दोनों टुटॉरल आप देखे और सबके साथ शेयर किजिए, नमस्ते मैक्रो न्यूट्रियंट के परिचे पर बने स्पोकन टुटॉरियल में आपका स्वागत है, इस टुटॉरियल में हम जानेंगे प्रोटीन, फैट, कार्बो हाइडरेट के बारे में, मैक्रो न्यूट्रियंट या मैक्रोज जरूरी पोशक तत्व हैं, इन में प्रोटीन, फैट और कार्बोहाइडरेट शामिल हैं। प्रोटीन से शुरू करते हुए इन में से हर मैक्रोस के बारे में ज़ादा जानेंगे। प्रोटीन के बुनियादी निर्मान खंड अमाइनो एसिड हैं। जब हमारे शरीर को प्रोटीन बनाने की ज़रूरत होती है तो यह अमाइनो एसिड को एक साथ जोडता है। यह पेप्टाइड्स बनाता है। पेप्टाइड्स आपस में जुड़कर पॉली पेप्टाइड्स बनाते हैं। उधारन के लिए जैसे की वे बाल या मासपेशियों के उतक बना सकते हैं। जब हम प्रोटीन खाते हैं तो इसकी उल्टी प्रक्रिया होती है। पाचन के समय हम जटिल प्रोटीन को तोडते ह ये छोटे पेप्टाइड्स और अमाइनो एसिड बनाता है। फिर जैसे की पहले बताया गया है हम इन अमाइनो एसिड का इस्तिमाल नए प्रोटीन बनाने के लिए कर सकते हैं। अब प्रोटीन के पाचन के बारे में समझते हैं। हाइड्रोक्लोरिक एसिड और पेपसिन के साथ पेट में प्रोटीन का पाचन शुरू होता है। वे प्रोटीन को पॉली पेप्टाइड्स और एक-एक अमाइनो एसिड में तोड़ना शुरू करते हैं। ये पॉली पेप्टाइड्स और अमाइनो एसिड छोटी आंथ में जाते हैं आगे वहां पर अगनाशय के एंजाइम इन पॉली पेप्टाइज को तोड़ते हैं अमाइनो एसिड और छोटे पेप्टाइज फिर आंथ की दिवार को पार करते हैं वे खून की धारा में दाखिल होकर कोशिकाओं में जाते हैं वहां उनका इस्तेमाल नए जो खाने के द्वारा सेवन किये जाते हैं उन्हें भी कलेजे तक पहुंचाया जाता है वहां वे संसाधित होते हैं और शरीर की अन्य कोशिकाओं में बांटे जाते हैं हम प्रोटीन को लगातार तोड़ते हैं और नए प्रोटीन बनाते हैं हम प्रोटीन को जमा नहीं कर स इसलिए हमें हर रोज अलग-अलग खाने की चीजों से भरपूर प्रोटीन लेने की जरूरत होती है। प्रोटीन के कामों और हर रोज की जरूरतों पर एक अन्य टुटॉरियल में बताया गया है। अब फैट की बात करते हैं। फैट का बुनियादी निर्मान खंड फैटी एसिड हैं। फैट, कार्बन और हाइडरोजन से बना होता है जो लंबी श्रिंखलाओं में एक साथ जुड़े होते हैं। इन लंबी श्रिंखलाओं को हाइडरो कार्बन कहते हैं। Fat की संरचना ये प्रभावित करेगी कि यह हमारे शरीर में किस तरह से रहता है। Saturation का स्तर Fat की संरचना पर असर करता है। Saturation एक हाइडरोकारबन श्रिंकला से बन्दे हाइडरोजन की मातरा को संदर्भित करता है। जितना जादा हाइड्रोजन जुड़ा होता है, फैट उतना ही जादा सैचुरेट हुआ होता है। सैचुरेटेड फैट, नारियल, दूद, दूद उत्पादों, मास वगेरा में पाए जाते हैं। इस तरह के फैट में हाइड्रोजन श्रिंकला पर मिलने वाले सभी जगों को भर देते हैं। हालां कि यदी हाइड्रोजन केवल कुछ जगह पर भरा हो तो फैट अनसाचुरेटेड है। मोनो अनसाचुरेटेड फैट वे हैं जिनमें केवल एक अनसाचुरेटेड कार्बन होता है। मूफली में 50 प्रतिशत से अधिक फैट मोनो अनसाचुरेटेड है। जैतून में लगभग 60 से 80 प्रतिशत फैट मोनो अनसाचुरेटेड होता है। पॉली अनसैचुरेटिड फैट वे हैं जिनमें कई अनसैचुरेटिड कार्बन जोड़े होते हैं। ये मचली, अक्रोट, अलसी के बीज, सूरज मुखी के बीज आधी में पाए जाते हैं। फैट को पचाने के लिए शरीर फैट को फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में तोड़ता है। इस तरह का तोड़ा जाना मुख्य रूप से छोटी आंत में होता है। छोटी और मध्यम श्रिंखला फैटी एसिड सीधे खून में छोड़े जाते हैं। लंबी श्रिंखला वाले फैटी एसिड काईलो माइक्रोन नामक कणों में दोबारा बंद हो जाते हैं। काईलो माइक्रोन पहले लिम्फैटिक प्रनाली में जाते हैं और फिर खोन की धारा में। वे उर्जा के लिए इस्तिमाल किये जाते हैं। या जमा करने के लिए शर रहने के लिए हमें मिली जुली फैट का सेवन करना चाहिए। यह संतुलन अलग-अलग तरह के संपूर्ण कम प्रसंस्कृत खादिपदार्थ खाने से स्वभाविक रूप से आता है। इसमें दाने और बीज, डेरी, अंडे, फैट से भरपूर मचली, मास, नारियल, आदी, शामिल हैं। आप देख सकते हैं कि इन में से कुछ खादिपदार्थ सैचुरेटिट फैट से भरपूर हैं। उन में से कुछ में कलिस्ट्रॉल भी है। ये कोई बुरी चीज नहीं है। हमें जीने के लिए कलिस्ट्रॉल की जरूरत होती है। आहार में अलग-अलग तरह क के फैट शामिल होने चाहिए। इसमें भरपूर, सैचुरेटिट, मोनो-अनसैचुरेटिट फैट, ओमेगा-6 और ओमेगा-3 फैट शामिल हैं। कुछ फैट ऐसे हैं जिने आहार में से कम करना चाहिए या हटाना चाहिए। प्रसंस्कृत खानों में मौजूद ट्रांस फ पात एक-एक है। तलने के लिए पॉली-अनसैचुरेटिट फैट का दोबारा इस्तिमाल करने से कई बिमारियां हो सकती हैं। फैट के बारे में जादा जानकारी इसी श्रिंकला के एक अन्य चुटारियल में बताया गया है। अंत में कार्बोहाइडरेट के बारे में बा लेक्टोज की सनरच्णा में एक चक्र होता है। डाइसैकराइड जैसे सुक्रोज और लेक्टोज में दो मोनोसैकराइड एक साथ जुड़े होते हैं। पॉलिसैकराइड में कई मोनोसैकराइड एक साथ जुड़े होते हैं। इन्हें जटिल कार्बोहाइडरेट भी कहा जाता है उदाहरन, ग्लाइकोजन, स्टार्च और कई प्रकार के घुलने वाले और ना घुलने वाले फाइबर हैं ये फलियां, अनाज, कंगनी, रागी, सबजियों आदी में पाए जाते हैं हम हमेशा कार्बोहाइडरेट बनाते रहते हैं और तोड़ते हैं साधारन स्टार और शुगर पाचन के समय मोनो सैकराइड में तूट जाते हैं उदाहरन के लिए सुक्रोज सोखे जाने के लिए ग्लूकोज और फ्रुक्टोज में तूट जाता है अन्य कार्बोहाइडरेट जैसे सेल्यूलोज मानव शरीर में नहीं तोड़े जा सकते साधारन शुगर को शरीर में एक साथ जोड़ा जा सकता है उदाहरन के लिए ग्लूकोज हमारे कलेजे और मास पेशियो में ग्लाइकोजन बन सकता है कार्बोहाइडरेट हमारे शरीर में बाकी के योगिक पदार्थ भी बना सकते हैं कार्बोहाइडरेट को पचाने की प्रक्रिया उसी समय से शुरू हो जाती है जब हम उसे अपने मुँ में डालते हैं हमारी लार में एमाईलेज नाम के एंजाइम होते हैं वे जटिल कार्बोहाइडरेट को छोटी कार्बोहाइडरेट श्रिंकलाओं में तोड़ना शुरू करते हैं फिर कार्बोहाइडरेट पेट से होते हुए छ में तोड़ते हैं, ये ।ो सेकराइड में तूठ जाते हैं उदाहरन के लिए सूक्रोज, ग्लूकोज और फ्रुक्टोज में तूठ जाता है फिर वे आन्टों की कोशिकाओं से होते हुए रक्तवाहिकाओं में जाते हैं फिर सामान्य संचार से पहले उन्हें कलेजे में ले जाया जाता है उर्जा वित्रन और ग्लाइकोजन जमा करने के लिए कलेजे को जो चाहिए वो ले लेता है फिर बाकी कोब है ग्लूकोज के रूप में खून में भेजता है कोशिकाएं इंसुलिन की मदद से खून में से ग परिवर्तित होता है। मास पेशियों का सिकुड़ना भी कोशिकाओं में ग्लुकोज लाता है। वह भी बिना इंसुलिन के। इसलिए व्यायाम के बाद ग्लुकोज का सेवन आम तोर पर बहतर होता है। यही कारण है कि चाया-पचय रूप से व्यायाम हमें स्वस्थ रखने में मदद करता है। शरीर हमेशा खून में ग्लुकोज के स्थर को सही बनाए रखने की कोशिश करता है। खून में शुगर का स्थर बहुत कम हो जाता है तो शरीर को ग्लुकोज की नई आपूर्ती की जरूरत होगी। हम जो खाना खाते हैं उस कार्बोहाइडरेट में से ग्लुकोज बनाया जा सकता है। इसे कलेजे में जमे हुए ग्लाइकोजन को तोड़ कर भी बनाया जा सकता है। यह खून में ग्लुकोज के स्थर को स्थिर करेगा और उर्जा एकदम से प्रदान करेगा। खून में शुगर का स्थर बहुत जादा बढ़ जाता है तो कले कभी कभी कलेजे और मासपेशियों में जमा होने के बावजूद भी खून में शुगर का स्तर बहुत जादा होता है फिर शरीर में मौजूद जरूरत से जादा ग्लुकोस फैट में बदल जाता है गुनवत्ता के मामले में सभी कार्बोहाइड्रेट एक समान नहीं बनाए ग हमें लंबे समय तक भरा हुआ महसूस कराते हैं वे स्वभाविक रूप से संपूर्न खादिपदार्थों में मिलने वाली बाकी की चीजों से जुड़े होते हैं संपूर्न खादिपदार्थों में सुक्ष्म पोशक तत्व, फाइटो न्यूट्रियंट, फाइबर, पानी प्रोटीन और फैट होते हैं इसी लिए संपूर्न खादिपदार्थ शरीर में धीरे-धीरे उर्जा और ग्लुकोस छोड़ते हैं ये हमारे खून में शुगर और इंसुलिन के स्तर को स्थिर रखते हैं संपूर्न खादिपदार्थों में मौजूद फाइबर आंत के अच खाना सबसे अच्छा होता है विस्कुट और चिप्स जैसे साधारन बहुत जादा प्रसंस्कृत कार्बोहाइडरेट जल्दी हजम हो जाते हैं तो भी उन से हमें संतुष्टी नहीं मिलती वे पोशक्तत्वों से भरपूर नहीं होते उन में जादा मात्रा में सोडियम और और योगिक रसायन होते हैं उन में ट्रांस फैट और संरक्षक भी होते हैं वे हमारी भूप को बढ़ाते हैं और हमें जादा खाने की लालसा देते हैं वे हमारे खून में शुगर और इंसुलिन के स्तर में उतार चड़ाव ला सकते हैं इसका मतलब है हम चिप्स का एक कर सकते हैं फिर भी अधिक खाने की लालसा कर सकते हैं और आधे घंटे के बाद हमें दोबारा भूक लगती है जंक फूड के बारे में जादा जानकारी एक अन्य चुटारियल में दी गई है अधिक जानकारी के लिए क्रिप्या हमारी वेब साइट पर जाएं अब यह टु रोज के खाने में पोशक तत्वों की मात्रा पर बने स्पोकन टुटोरियल में आपका स्वागत है इस टुटोरियल में हम जानेंगे पोशन का महत्व रोज के खाने में पोशक तत्वों की मात्रा अच्छे स्वास्त के लिए पोशन जरूरी है शैशवा वस्था से ही जरूरी पोशन महत्वपूर्ण होता है व्रुद्धी और विकास के लिए यह कुपोशन को रोकने में भी मदद करता है पोशन की कमी से दिमागी और शारिरिक विकास रुख सकता है इससे रोग प्रतिरोधक शक्ती भी कम हो सकती है रोग प्रतिरोधक शक्ती कम होने पर छोटी और पुरानी बिमारिया बढ़ सकती है शीशू को स्तनपान करा कर पोशन संबंधी दिक्कतों से बचा जा सकता है याद रखे कि शीशू को उनके जन्म के पहले घंटे में ही स्तनपान कराना चाहिए सही तकनिक से पहले 6 मेहनों तक सिर्फ स्तनपान करना जरूरी है 6 मेहनों के बाद मा के दूर के साथ पोशक तत्वों से भरपूर खाना खिलाना चाहिए पोशक तत्वों से भरपूर खाने को पूरक आहार कहते है पूरक आहार सभी पोशक तत्वों से भरपूर होना चाहिए प्रोटीन महत्वपूर्ण पोशक तत्वों में से एक है यह वृध्धी और विकास में मदद करता है इसलिए रोज के खाने में प्रोटीन से भरपूर चीजों को खाने की सलह दी जाती है दूद और दूद से बनी चीजे, फलिया, दाने और बीच प्रोटीन के अच्छे स्त्रोथ है अंडे, मचली, चिकन और मास भी बहुत अच्छे स्त्रोथ है शरीर शाकाहरी खानों के मुकाबले माउसाहरी खानों में से ज़्यादा प्रोटीन सोकता है ऐसा इसलिए है क्योंकि माउसाहरी खानों में पूर्ण प्रोटीन होता है पूर्ण प्रोटीन में सभी जरूरी अमिनो एसीड होते है प्रोटीन के महत्व के बारे में एक अन्य टुटोरियल में बताया गया है इस टुटोरियल के लिए क्रुपया हमारी वेबसाइट पर जाए आईए कुछ खाद्यस्तरोतों की प्रोटीन की मात्रा पर नजर डाले 100 ग्राम मचली में लगभग 21 ग्राम प्रोटीन होता है 250 मिलिलीटर गाय के दूद में लगभग 8 ग्राम प्रोटीन होता है एक पूरे अंडे में लगभग 7 ग्राम होता है 30 ग्राम सोयाबीन में 11 ग्रोटीन होता है जबकि 30 ग्राम सभी कच्ची डालों में लगभग 4 ग्रोटीन होता है आईए कुछ रोज के खाने में पोशक तत्वों की मात्रा देखे कृपया ध्यान दे इस टुटोरियल में बताया गया एक मध्यम आकार कटोरा 150 मिलिलीटर का है एक बड़ा चम्मच 20 ग्राम है बताए गये पोशक मुल्य अनुमानित मुल्य है अब मैं आपको पके हुए चावल के पोशक तत्वों के बारे में बताऊंगी आधी मध्यम कटोरी पके हुए चावल में 22 ग्राम कार्बोहाइडरेट होता है इसमें केवल 2 ग्राम प्रोटीन होता है इसमें 1 ग्राम फाइबर होता है दो मिलिग्राम कैल्शियम है पर आयरन बिल्कुल नहीं है आईए अब एक सामान्य खाने के पोशन मुल्य को देखे उदाहरन के लिए आधी मध्यम आकार की कटोरी पके चावल के साथ चिकन करी आधी कटोरी चिकन करी में 100 ग्राम बिना हड़ी का चिकन या उसके चार छोटे छोटे तुक्डे होते है एक अन्य उदाहरन दही चावल की आधी मध्यम आकार की कटोरी है आधी मध्यम आकार कटोरी दही चावल में 100 ग्राम दही होगा पके हुए चावल को आधी कटोरी चिकन के साथ लेने पर प्रोटीन 10 गुना तक बढ़ जाता है यह आइरन को 0-1 mg तक बढ़ा देता है 100 ग्राम दही के साथ लेने पर प्रोटीन 3 ग्राम बढ़ जाता है और कैलशियम 100 गुना बढ़ जाता है इसी तरह आधी कटोरी राजमा के साथ पके हुए चावल में चार गुना अधिक प्रोटीन होता है आधी कटोरी राजमा में 30 ग्राम राजमा होता है फाइबर बढ़कर 7 ग्राम हो जाएगा और 2 मिलिग्राम तक आइरन भी बढ़ेगा आधी कटोरी मचली के साथ खाने पर प्रोटीन 2 से 24 ग्राम तक बढ़ जाता है आधी कटोरी मचली में 100 ग्राम मचली या 2 छोटे टुकडे होंगे यह काल्शियम को 2 से 45 मिलिग्राम तक बढ़ा देता है इसी तरह आधी कटोरी जिंगा प्रोटीन दो से बढ़कर 16 ग्राम कर देती है आधी कटोरी जिंगा करी में 50 ग्राम या 3-4 जिंगे के टुकडे होंगे कैल्शियम 2 मिलिग्राम से बढ़कर 47 मिलिग्राम हो जाता है आधी कटोरी दाल पके हुए चावल के साथ प्रोटीन को 6 गुना तक बढ़ा देती है आधी कटोरी दाल में 30 ग्राम दाल होगी फाइबर 11 ग्राम तक बढ़ जाता है और आइरन 2 मिलिग्राम तक बढ़ता है अब मैं आपको गेहु से बनी एक चपाती का पौश्टिक मुल्य बताऊंगी 6 इंच चपाती में लगभग 16 ग्राम कार्बोहाइडरेट और 3 ग्राम प्रोटीन होता है इसमें लगभग 3 ग्राम फाइबर 9 मिलिग्राम कैल्शियम और 1 मिलिग्राम आइरन होता है इसे दो अंडों की भुर्जी के साथ खाने से प्रोटीन 16 ग्राम तक बढ़ जाता है आइरन बढ़कर 3 मिलिग्राम और कैल्शियम 69 मिलिग्राम हो जाता है आधी कटोरी काले चने के साथ चपाती खाने से प्रोटीन 3 ग्राम बढ़कर 9 ग्राम हो जाता है आधी कटोरी काले चने की सबजी में 30 ग्राम चने होंगे फाइबर बढ़कर 11 ग्राम और आइरन 5 मिली ग्राम तक बढ़ जाता है आईए, अब तील और अलसी की चटनी के साथ चपाती के पोशक गुनों के बारे में जानते है एक बड़ा चमच तील और अलसी की चटनी प्रोटीन को बढ़ा कर 7 ग्राम कर देती है यह फाइबर को 8 ग्राम तक बढ़ा देती है कैल्शियम 100 गुना बढ़ जाता है चपाती के साथ आधी कटोरी बक्रे की कलेजी खाने से आईरन की मात्रा 6 गुना बढ़ जाती है आधी कटोरी कलेजी की करी में 60-70 ग्राम बक्रे की कलेजी होगी प्रोटीन 20 गुना तक बढ़ जाता है अब हम इडली के पोशक तत्वों की मात्रा देखेंगे तीन इंच की तीन इडलियों में 18 ग्राम कार्बोहाइडरेट और 3 ग्राम प्रोटीन होता है इन में 2 ग्राम फाइबर, 7 मिलिग्राम कैल्शियम और शुन्य पूर्णांक 5 मिलिग्राम आइरन होता है आईए देखें कि कैसे सामबर और तील मुंगफली की चटनी पोशक तत्वों की मात्रा बढ़ाती है आधी कटोरी गाढ़े सामबर में 30 ग्राम अरहर की डाल होगी आधी मध्यम कटोरी गाढ़े सामबर के साथ इडली से प्रोटीन 2 गुना हो जाता है यह कैल्शियम को 30 गुना बढ़ा देता है एक बड़े चम्मच तील मुंगफली की चटनी प्रोटीन को बढ़ा कर 7 ग्राम कर देती है यह कैल्शियम को 44 मिली ग्राम तक बढ़ाता है इसके बाद हम डोसा के पोशक तत्वों की मात्रा देखेंगे 6 इंच के एक डोसे में लगभग 18 ग्राम कार्बोहाइडरेट और 3 ग्राम प्रोटीन होता है इसमें 2 ग्राम फाइबर, 9 मिली ग्राम कैल्शियम और 0 पुर्णांक 6 मिली ग्राम आईरन होता है दोसा बनाते हुए एक अंडा डालने से प्रोटीन साड़ी 4 गुना बढ़ जाता है यह आईरन को 1 मिली ग्राम तक बढ़ाता है आधि कटोरी चिकन करी के साथ दोसा खाने से प्रोटीन बढ़कर 21 ग्राम हो जाता है आधी कटोरी चिकन करी में 100 ग्राम बिना हड़ी का चिकन या उसके 4 छोटे टुकडे होंगे एक चम्मच तील मुंगफली की चटनी प्रोटीन को बढ़ा कर 7 ग्राम कर देती है यह कैल्शियम को भी 9 से 108 मिलिग्राम बढ़ा देता है अब हम उपमा के पोशक तत्वों की मात्रा जानेंगे आधी कटोरी उपमा में लगभग 18 ग्राम कार्बोहाइडरेट और 4 ग्राम प्रोटीन होता है इसमें 3 ग्राम फाइबर, 12 मिलिग्राम कैल्शियम और 1 मिलिग्राम आइरेन होता है एक बड़े चम्मच नारियल और दही की चटनी के साथ खाने से फाइबर 6 ग्राम तक बढ़ जाता है प्रोटीन बढ़कर 7 ग्राम हो जाता है कैल्शियम 42 मिलिग्राम तक बढ़ जाता है उपमा के साथ एक बड़ा चम्मच तील मुंफली की चटनी प्रोटीन को 7 ग्राम तक बढ़ा देती है यह फाइबर को 5 ग्राम तक बढ़ता है कैल्शियम 90 गुना बढ़ जाता है एक गिलास लसी में एक चुटकी नमक मिलाने से प्रोटीन 7 ग्राम बढ़ जाता है एक गिलास लसी में 50 ग्राम दही होता है कैल्शियम बढ़ कर 131 मिली ग्राम हो जाता है अब आगे बढ़ते हैं जवार की रोटी के पोशक तत्वों की मात्रा जानने के लिए 6 इंज की जवार की रोटी में 17 ग्राम कार्बोहाइडरेट और 3 ग्राम प्रोटीन होता है इसमें 3 ग्राम फाइबर, 8 मिली ग्राम कैल्शियम और 1 मिली ग्राम आइरन होता है आईए जानते हैं तील और अलसी की चटनी के साथ जवार की रोटी के पोश्टी गुन एक बड़ा चम्मच तील और अलसी की चट्मी कैल्शियम को बढ़ा कर 123 मिलिग्राम कर देती है फाइबर 6 ग्राम तक बढ़ जाता है जवार की रोटी के साथ आधी कटोरी चिकन करी प्रोटीन को 21 ग्राम तक बढ़ाती है इन में से ज़्यादातर खाने बनाने का तरीका अन्य टुटोरियल में बताया गया है खाने में दो या तीन खाद्य समुहों को मिलाने की सला दी जाती है पोशन की गुनवत्ता को बढ़ाने के लिए खाने में बीज, दाने और फलियों को मिलाए उदाहरन के लिए छोले की सबजी में बीजों और नारियल का पेस्ट मिलाना इडली के आटे में भुने हुए बीजों का पाउडर मिलाना अन्य उदाहरन है मानसाहारी खाने को पकाने से पहले उस पर दही या निम्बु लगाने की भी सला दी जाती है यह मास को स्वादिष्ट और कोमल बनाता है अपने खाने के साथ लसी या छाज को शामिल करने का भी सुझाव दिया जाता है यह आपके खाने में प्रोबायोटिक्स को बढ़ाएगा प्रोटीन और कैल्शियम को भी यह पाचन में भी मदद करेगा अब यह टुटोरियल यही समाप्त होता है IIT Bombay से मैं Bella Tony आपसे विदा लेती हूँ हमसे जुडने के लिए धन्यवाद करेंगे जुडने के लिए.